Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, ये आपके सामने एक एसी है जिसमें क्या आप देख रहे हैं एपोरेटर वो बहुत ज़्यादा आइस है। एपोरेटर वो बहुत ज़्यादा आइस है। आइस आने के क्या रीज़न है और इस समय जो इस एसी में फॉल्ट हुआ था वो क्या फॉल्ट है, उसी से रिलेटेड आज की ये वीडियो वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाली है, तो वीडियो को आपको स्किप नहीं करना। आप देख रहे हैं बहुत ज़्यादा आइस है, एपोरेटर पर बहुत ज़्यादा आइस है, इसी वजह से ये जम गया है। तो आपको मैं क्या है डिटेल से बताऊंगा, इसमें जो फॉल्ट है वो भी आपको मैं बताऊंगा कि इसमें क्या फॉल्ट रहा जिससे कि ये आइस बहुत ज़्यादा इसमें जो एसी है इसमें बहुत ज़्यादा आइस है। आप देख रहे हैं पाइपों पे ही आइस बहुत ज़्यादा है फ्रेंड्स, ठीक है। जो इसके पाइप हैं, जो वोल्टास वाला एसी है उसमें आप देख रहे हैं वाइट पाइप है, जो वाइट हो गया बिल्कुल, क्योंकि आइस बहुत ज़्यादा जम गई, इसी वजह से ये पूरा एसी मतलब आइस से ढक गया है, ठीक है। आइस इसके पाइपों पे, एपोरेटर पे पूरे आइस, और इसका ब्लोअर मोटर भी बिल्कुल नहीं चल रहा है क्योंकि आइस इस इतनी ज़्यादा हो गई है कि ब्लोअर मोटर नहीं चल पा रहा है, ठीक है। तो इसी ये क्या फॉल्ट था इसमें, और अगर आपके सामने ये सेम अगर फॉल्ट आता है तब आप उसको कैसे solve कर सकते हैं, ठीक है। इसी से रिलेटेड आज की ये वीडियो है। तो जो पाइप है, पाइपिंग पे बहुत ज़्यादा आइस है, इसी वजह से उसका जो एपोरेटर है उस पर भी आइस ही आइस है। तो फ्रेंड्स, इसमें जो फॉल्ट था वो ये फॉल्ट था कि अगर पहले तो अगर आइस आती है तो सबसे पहले आपके क्या है सर्विस की अगर दिक्कत होती है तब भी आइस आती है, तो आपको सर्विस को चेकआउट कर लेना कि कहीं से जो हमारा OUTDOOR UNITE है या फिर INDOOR UNITE है वो डस्टी तो नहीं है, ठीक है। अगर वो डस्टी होगा तब भी आइस आएगी फ्रेंड्स, ठीक है। तो ब्लोअर मोटर को भी आपको चेक कर लेना है। ब्लोअर मोटर अगर बहुत ज़्यादा डस्टी होगा क्योंकि उसका जो फ्लो है वो नहीं निकल पाएगा, इस वजह से भी आइस आएगी। तो आपको ब्लोअर मोटर चेक कर लेना है, ब्लोअर मोटर की स्पीड चेक कर लेना, उसका कैपेसिटर तो वीक नहीं है। अगर उसका कैपेसिटर वीक होगा फिर भी ये दिक्कत आएगी। अगर ब्लोअर मोटर के बुश जाम हो जाते हैं तब भी ये दिक्कत आती है कि ब्लोअर मोटर का बुश जाम हो जाएगा, ब्लोअर मोटर प्रॉपर नहीं चलेगा, इस वजह से इसकी जो फ्लो है वो नहीं निकल पाएगा और फिर एवोरेटर पर आइस आएगी, फिर उसके बाद पूरे इंडोर में आइस आ जाएगी। तो आपको ये चीज़ चेक कर लेना है, सर्विस चेक कर लेना है, ब्लोअर मोटर के बुश जाम नहीं होना चाहिए, ब्लोअर मोटर के कैपेसिटर जाम नहीं होना चाहिए, वीक नहीं होना चाहिए, और ये सारी चीज़ चेक कर लेना। और OUTDOOR UNITE में जो फ़ैन मोटर होता है वो भी वीक नहीं होना चाहिए और उसकी एकदम प्रॉपर हीटिंग निकलना चाहिए, वरना वो क्या होगा तब भी ये दिक्कत आएगी, आइस आएगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप चेक कर लेना है अगर आपके सामने ये फॉल्ट आ रहा है। तो फ्रेंड्स, इसमें जो फॉल्ट था वो ये था कि हम मतलब कस्टमर ने हमें बताया था कि एसी हम ऑन करते थे फिर हम ऑफ़ कर देते थे, ठीक है। जब रिमोट से ऑफ़ करते थे तब ये दिक्कत आई थी उन्हें। तो उसकी जो रिले होती है वो शॉर्ट हो गई थी, उसका जो फेस था वो डायरेक्ट मिल रहा था, न्यूट्रल तो मिल ही रहा था फ्रेंड्स, ठीक है। तो वो रिमोट से जब एसी ऑफ़ करते थे उस कंडीशन में क्या होता था कि एसी तो इंडोर तो बंद हो जाता था बट आउटडोर कंटिन्यू चलता रहता था, ठीक है। ये दिक्कत थी, तो इस वजह से OUTDOOR UNITE कंटिन्यू चलता रहता था।
तो जो पाइपिंग पे आइस आई, फिर एपोरेटर पे आइस आई, क्योंकि उसका ब्लोअर मोटर नहीं चल रहा था, इंडोर बंद हो गया था और जो OUTDOOR UNITE है वो कंटिन्यू चलता रहा, कंप्रेसर बराबर चलता रहा, इसी वजह से उस पूरे एसी पर आइस आ गई। तो यहाँ पे जो फॉल्ट था वो फ्रेंड्स पीसीबी में फॉल्ट था। पीसीबी की जो रिले होती है वो वहाँ पे फॉल्ट था, क्योंकि पीसीबी की रिले को जो सप्लाई आ रही थी वो कंटिन्यू डायरेक्ट सप्लाई हो गई थी, क्योंकि पीसीबी शॉर्ट हो गई, इसी वजह से वहाँ पे ये दिक्कत आ रही थी। तो फ्रेंड्स हमने क्या किया, उसकी पीसीबी को मतलब जो रिले थी उसको रिपेयर करके उसके बाद हमने दोबारा लगाई, फिर उस जो प्रॉब्लम थी वो प्रॉब्लम solve हो गई। और वो ये भी मतलब कस्टमर बता रहे थे कि हम एसी को ऑन करते हैं तो जस्ट ऑन हो जाता है। वहाँ पे क्या होता है, जो रिले होती है, जो पीसीबी में रिले लगी होती है, वो तीन मिनट की टाइमिंग के बाद ही OUTDOOR UNITE ऑन होना चाहिए। बट वहाँ पे क्या हो रहा था, कंटिन्यू मतलब एसी ऑन किया वो तुरंत ऑन हो रहा था, क्योंकि इस वजह से हो रहा था ऑन, वो डायरेक्ट उसे फेस मिल रहा था, इस वजह से वो डायरेक्ट हो गया था। तो रिले वहाँ पे ख़राब थी, इसी वजह से ये दिक्कत आ रही। तो फ्रेंड्स आपके सामने अगर ये फॉल्ट आ रहा है तो आप ये सारी चीज़ें चेक कर लें जो मैंने बताई हैं। फ्रेंड्स आपको क्या है, INDOOR UNITE OUTDOOR UNITE की प्रॉपर सर्विस देख लें, कहीं से पाइप पंच नहीं होना चाहिए, गैस ओवर नहीं होना चाहिए, प्लस उसको जो ब्लोअर मोटर है उसको भी बहुत अच्छे से क्लीन कर लें, ब्लोअर मोटर की स्पीड चेकआउट कर लें, उसके बाद उसके बुश देख लें, बुश में तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर बुश जाम होंगे तब भी ब्लोअर मोटर की स्पीड ठीक नहीं हो। ब्लोअर मोटर के अंदर जो ब्लेड लगे होते हैं वो अगर ज़्यादा टूटे फूटे हैं तब भी ये दिक्कत आती है, उसका फ्लो प्रॉपर नहीं निकल पाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें चेक कर लें, आपकी जो फॉल्ट आ रहा है वो फॉल्ट की जो प्रॉब्लम है वो solve हो जाएगी। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो एक परसेंट भी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर न्यू विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you for watching.